अब भरोसा आप जैसे चैनलों पे ही रह गया है, क्योंकि बाकी जो मीडिया है वो बिक चुकी है और वो सेंट्रलाइज्ड गवर्न हो रही है। लोकप्रिय उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जी, जिनके जिम्मे शिक्षा भी था, उन्होंने जब शिक्षा के मॉडल को वर्ल्ड लेवल पे, जो सरकारी स्कूलों को जो कहा जाता था कि कभी वो ठीक ही नहीं हो सकता है, और हमारे उत्तर प्रदेश में ही देख लीजिए अभी तक कोई कार्रवाई नहीं है। दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था को मनीष सिसोदिया जी ने इतना सुधार किया कि उन, उसकी चर्चा देश ही नहीं विदेशों में भी हुई। इससे घबरा करके जो ये तानाशाह सरकार है, जो ये तानाशाही प्रवृत्ति चल रही है पूरे देश में, जिसमें उनके दल का नेता कोई चोर नहीं है और विपक्ष के सारे लोग चोर हैं, क्योंकि अब उनको सत्ता जाने की घबराहट है। उनको शराब घोटाले के लिए नहीं गिरफ्तार किया गया है, वो शिक्षा के क्षेत्र में और अच्छा काम ना करें, जिसकी वजह से जनता के बीच में उनकी लोकप्रियता जैसे बढ़ रही थी, आम आदमी पार्टी की लोकप्रियता बढ़ रही थी, पूरे देश में आम आदमी पार्टी की स्वीकार्यता बढ़ रही है, वो चीज पे बंदिश लगाने के लिए उन्होंने मनीष सिसोदिया का गिरफ्तारी किया। आपको एक चीज मैं बता दूं, सीबीआई के पूछताछ की वजह से मनीष सिसोदिया जी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। उसमें जब सीबीआई खाली हाथ रह गई तो उसमें ईडी ने एंट्री कर, किया। केंद्र सरकार, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, वो पहले जिससे घबराते थे और ये आरोप लगाते थे कि कांग्रेस इसका दुरुपयोग कर रही है, आज खुद वो दुरुपयोग करते हुए विपक्ष की आवाज दबाना चाहते हैं।
नमस्कार, मैं नैना मिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन न्यूज। इस वक्त हमारे साथ साथ आम आदमी पार्टी के महानगर अध्यक्ष विजय श्रीवास्तव जी मौजूद हैं और हम उनसे ये जानने का प्रयास करेंगे कि शराब घोटाले में दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया गिरफ्तार किए गए हैं। उनके ऊपर एक से बढ़ के एक आरोप साबित हो रहे हैं। अभी उन्हें गिरफ्तारी किया गया था कि अब ईडी के भी छापे उनके ऊपर पड़ रहे हैं। आखिर उन्होंने ऐसा क्या जुल्म किया है? आम आदमी पार्टी का कहना है कि मनीष सिसोदिया बेगुनाह है। अगर वो बेगुनाह है तो फिर उन्हें गिरफ्तार क्यों किया, क्यों किया गया और उनके खिलाफ इतने सारे सबूत कैसे आ रहे हैं? ये सारी बातें आज मैं सर से जानने का प्रयास करूंगी। तो सर, सबसे पहले आपका हमारे चैनल पर स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद अनन्या जी। अब भरोसा आप जैसे चैनलों पे ही रह गया है, क्योंकि बाकी जो मीडिया है वो बिक चुकी है और वो सेंट्रलाइज्ड गवर्न हो रही है। बात आपने की शराब घोटाले की, मैं बात करूंगा शिक्षा की। हमारे लोकप्रिय उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जी, जिनके जिम्मे शिक्षा भी था, उन्होंने जब शिक्षा के मॉडल को वर्ल्ड लेवल पे, जो सरकारी स्कूलों को जो कहा जाता था कि कभी वो ठीक ही नहीं हो सकता है, और हमारे उत्तर प्रदेश में ही देख लीजिए अभी तक कोई कार्रवाई नहीं है, बेहाल है शिक्षा व्यवस्था यहाँ पे। लेकिन दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था को मनीष सिसोदिया जी ने इतना सुधार किया कि उन, उसकी चर्चा देश ही नहीं विदेशों में भी हुई। इससे घबरा करके जो ये तानाशाह सरकार है, जो ये तानाशाही प्रवृत्ति चल रही है पूरे देश में, जिसमें उनके दल का नेता कोई चोर नहीं है और विपक्ष के सारे लोग चोर हैं, क्योंकि अब उनको सत्ता जाने की घबराहट है, सत्ता जाने की छटपटाहट है, तो वो विपक्ष के जो बोलने वाले लोग थे, जैसे आम आदमी पार्टी कभी नहीं डरती इन लोगों से, न डरती थी न डरती है न डरेगी, लेकिन इन लोगों ने ये अपना ऐसा जाल बिछाया कि विपक्ष की बोलती बंद करने के लिए उनको गिरफ्तार किया है, उनको शराब घोटाले के लिए नहीं गिरफ्तार किया गया है। वो शिक्षा के क्षेत्र में और अच्छा काम ना करें, जिसकी वजह से जनता के बीच में उनकी लोकप्रियता जैसे बढ़ रही थी, आम आदमी पार्टी की लोकप्रियता बढ़ रही थी, पूरे देश में आम आदमी पार्टी की स्वीकार्यता बढ़ रही है, वो चीज पे बंदिश लगाने के लिए उन्होंने मनीष सिसोदिया का गिरफ्तारी किया।
लेकिन सर सीबीआई का कहना ये है कि हमने आठ घंटा उनसे पूछ पूछताछ किया, लेकिन उन्होंने संतुष्ट जवाब नहीं दिया, उसके बाद उन्हें गिरफ्तार किया गया।
देख, देखिए, सीबीआई ने आठ घंटा नहीं, सीबीआई ने उनके वहां नौ बार छापे डाले हैं और छापे में क्या मिला उनको? कुछ नहीं।
बिना कुछ मिले गिरफ्तार कर
मैं वही तो बता रहा हूं, जो लास्ट जिस दिन उन्होंने इनको पूछताछ के लिए बुलाया तो उस दिन भी कुछ नहीं मिला इनको, और इनकी जमानत होने वाली थी, लेकिन अब चूंकि सीबीआई खाली आती, फिर इन्होंने ईडी को एंट्री कराई उसमें। आपको एक चीज मैं बता दूं, सीबीआई के पूछताछ की वजह से मनीष सिसोदिया जी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। उसमें जब सीबीआई खाली हाथ रह गई तो उसमें ईडी ने एंट्री कर, किया। मोदी ने ए, ए, सी, ए, इनको ईडी को एंट्री कराया सीबीआई के फेलियर होने पे। मतलब किसी भी तरह से विपक्ष के नेताओं को, जो विपक्ष की, जो देश हित की बात करते हैं, जो दल राष्ट्रीय हित की बात करता है, जन, आम, आम लोगों की पीड़ा को समझते हुए समाधान देता है, उस दल को, उस दल के नेता को, लोकप्रिय नेता को इन लोगों ने ईडी के माध्यम से गिरफ्तार कराया।
तो ये आप केंद्र सरकार पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उन्होंने ईडी की एंट्री करवाई जब सीबीआई खाली हाथ हो गई।
यस, इल्जाम नहीं लगा रहा है, यही सत्य है। आप देखिए ना, सीबीआई का कोई उसमें रोल ही नहीं रह गया। ईडी के वजह से उनकी गिरफ्तारी, ईडी ने उसमें एंट्री की और उन्होंने गिरफ्तारी कराई, पहली बात। और ये सारी एजेंसियां इस समय केंद्र सरकार के हाथ में है। केंद्र सरकार, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, वो पहले जिससे घबराते थे और ये आरोप लगाते थे कि कांग्रेस इसका दुरुपयोग कर रही है, आज खुद वो दुरुपयोग करते हुए विपक्ष की आवाज दबाना चाहते हैं।
लेकिन सर जांच एजेंसियां तो स्वतंत्र होती है ना, चाहे किसी का भी सरकार हो, वो तो अपना काम करेगा।
देखिए, अगर यही सत्य होता और ऐसा होता ना, तो आज नब्बे परसेंट भाजपा के बड़े नेता जेल में होते, लेकिन इनका एक भी नेता आज तक कोई गिरफ्तार हुआ हो तो बताइए। उससे भी भयानक बात यह है कि अगर आप गलत हैं तो भाजपा के वॉशिंग मशीन में समाइए, और वहाँ से बेदाग होकर के निकलिए। करप्ट से करप्ट लोग भाजपा में शामिल होकर के मुख्यमंत्री, मंत्री और एमएलए और एमपी बने बैठे हुए हैं। अभी ताजा ताजा उदाहरण मैं आपको बताऊँ, कर्नाटका में भाजपा के विधायक का लड़का 40 लाख रुपया घूस लेते हुए रंगे हाथ पकड़ा गया, पुलिस के द्वारा नहीं, लोकायुक्त पुलिस के द्वारा। देखिए, समझिएगा इस बात को, क्योंकि पुलिस तो गिरफ्तार करती नहीं। और जब उसकी गिरफ्तारी हुई और उसके घर में जांच हुआ तो आठ करोड़ नकदी उसके बिस्तर से मिला, उसके पिता के बिस्तर से मिला। और आप जो बात कह रही हैं कि जांच हुई और आ, क्या हुआ, कोर्ट ने न्यूज चैनलों को यह मना किया कि आप इसमें डिबेट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि नकदी मिलना भ्रष्ट भ्रष्ट होने का सबूत नहीं है। खैर, मैं जानता हूं, मैं समझ सकता हूं कि जज साहब कितने दबाव में ये दिए होंगे, क्योंकि उनका भी हाल लोया की तरह ना हो जाए, जस्टिस लोया की तरह ना हो जाए, और उससे भी बड़ी लालच होगी कि वो आगे राज्यपाल बनने का अपना रास्ता प्रशस्त कर लिए, क्योंकि जहां नकदी की बरामदगी होती है, जहां रंगे हाथ घूस लेते हुए पकड़ा जाता है, उस व्यक्ति को जमानत मिलती है, और जिस व्यक्ति के घर नौ नौ बार छापा पड़ा, नौ नौ बार पूछताछ के लिए बुलाया गया, उसके वहां से एक रुपए की नकदी नहीं बरामद होती है, उसको जेल भेजा जाता है। ये इनका चाल चरित्र और चेहरा है।
तो फिर सर, आप जब इतना ये बात कह रहे हैं कि विपक्ष जो केंद्र सरकार है, भाजपा है, फिर भाजपा इतना लोकप्रिय कैसे? लोग उसको ज्यादा क्यों चाहते हैं कि भाजपा ही जब देखो तब भाजपा हर जगह से विजयी हासिल कर रही है?
देखिए, हमारी देश की जनता बहुत भोली है और इस भोलेपन का फायदा भाजपा उठा रही है। अगर इनके डिक्शनरी से या इनके शब्दकोश से मुसलमान, पाकिस्तान अगर ये शब्द हटा दिया जाए तो ये आज के आज ताश का महल जो इन लोगों ने खड़ा किया है भरभरा करके गिर जाएंगे और खत्म हो जाएंगे। आज ये विकास पे बात नहीं करते हैं, आज ये बुलेट ट्रेन पे बात नहीं करते हैं, आज ये स्मार्ट सिटी पे बात नहीं करते हैं, आज ये नोटबंदी पे बात नहीं करते हैं, आज ये जीएसटी पे बात नहीं करते हैं। बात ये करते ही कहाँ है, और जो करते हैं उसको जो कहते हैं उसको करते कहाँ हैं। ये लोग तो समझिए कि इन लोगों ने एक तरह से माइंड को हाईजैक किया हुआ है मीडिया के माध्यम से और केंद्रीय एजेंसियों के माध्यम से। और हमको खुशी है, फिर मैं आपसे कह रहा हूं कि आप जैसे लोग जो अपनी बातों को या जनता की बातों को या जनता की पीड़ा को खुद संज्ञान लेते हुए ओरिजिनल तरीके से आप लोग बिना खौफ के आ, मामले को उठाते हैं और जनता को सच्चाई बताते हैं। और वो दिन दूर नहीं, मैं भविष्यवाणी कर रहा हूं आपके चैनल के माध्यम से कि जल्द ही आप जैसे निर्भीक लोगों के ऊपर भी ये केंद्र सरकार पाबंदी लगाने की कोशिश करेगी।
सर, मेरा ये भी मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि वित्त राज्य मंत्री सत्येंद्र जैन वो भी जेल में है, जेल के पीछे हैं, उन्होंने भी घोटाले के मामले में, और Manish Sisodiya भी, तो फिर आखिर क्यों ऐसा हो रहा है? कुछ तो उन लोगों को ऐसा पॉइंट मिल रहा है तब तो वो जेल के पीछे उन आपकी पार्टी के लोगों को कर।
देखिए, सत्येंद्र जैन जी ने स्वास्थ्य का मॉडल खड़ा किया था मोहल्ला क्लिनिक के नाम पे, कितना लोकप्रिय है वो। वहां पे आपको निःशुल्क हर मोहल्ले में एक डॉक्टर मिलेगा और आपको नर्सिंग स्टाफ मिलेगा और दवाइयां मुफ्त में मिलेंगी। वैसे तो हमारे दिल्ली सरकार की जो स्वास्थ्य नीति है वो बहुत शानदार है, वहां पे आयुष्मान कार्ड की तरह नहीं है कि आप, आप भले आईएएस हो या भले ही आप धनपति हो और दलित हो, पिछड़ा हो, आपको आयुष्मान कार्ड बन जाएगा, आप जाके इलाज कराइए, और अगर आप सवर्ण हैं आपका एक कमरा बना हुआ है, आपको नहीं मिलेगा। ये इनका पॉलिसी है। वहां क्या है, दिल्ली के निवासियों को चाहे वह गरीब से गरीब हो चाहे वो अमीर से अमीर हो, उसको केवल अस्पताल में भर्ती होना है। अस्पताल में भर्ती होने के बाद वो सारा जिम्मा दिल्ली सरकार का है, उसका एक रुपया नहीं खर्च होता है उसके इलाज में, और वो बंदा स्वस्थ होकर के बाहर निकलता है। इस कड़ी को और विस्तारित करते हुए कि हर बीमारी के लिए बड़े स्वास्थ्य केंद्रों पे मोहल्ले के लोग ना जाएं, सत्येंद्र जैन जी ने आदरणीय अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में जो सरकार चल रही थी उसके तहत उन्होंने मोहल्ला क्लिनिक का कल्पना किया और उसको साकार करने लगे। ये कुल मिलाकर के जो भी गिरफ्तारियां हो रही हैं ये राजनीतिक गिरफ्तारियां हो रही हैं, और जो भी लोग अच्छा काम कर रहे हैं उनको हतोत्साहित करने के लिए ये लोग जेल के अंदर डाल दे रहे हैं, ताकि आम आदमी पार्टी जो कहती है वही करती है। इस, इन लोगों के गिरफ्तार होने से डर करके अपने कदम खींच ले। लेकिन मैं बताना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी आंधी है, तूफान है, इनके रोकने से नहीं रुकने वाला है। और ये आंधी और तूफान भाजपा की जो तानाशाही रवैया है, जो प्रवृत्ति है, जो ताश का महल इन लोगों ने खड़ा किया, उसको भरभरा करके आंधियों में उड़ा करके दम लेगी।
अच्छा, ये बताइए सर कि Manish Sisodiya की अगर हम बात करें तो वो 18 विभाग उनके ऊपर जिम्मेदारी है, वो देख उसका, उसका जिम्मेदारी लिए हुए, तो फिर आम आदमी पार्टी में कोई और नेता नहीं था? पूरा टोटल 18 विभाग बहुत बड़ी बात होती है, उनके ऊपर अरविंद केजरीवाल ने।
देखिए देखिए आप, आप इस बात को मानेंगे कि हमारे जो नेता हैं वो बहुत ही काबिल लोग हैं, और अगर वो चाहते तो 100 मंत्रालय 100 मंत्री बना सकते थे, लेकिन कम से कम अगर जितने मंत्री बनेंगे खर्च उतने बढ़ेंगे, काम करना ही है, तो कम से कम खर्चे में ज्यादा से ज्यादा गवर्नेंस देने की बात हमारी पार्टी करती है। फालतू रुपए ना खर्च हो। और जो ये लोग कहते हैं कि हम लोग कहाँ से फ्री में देते हैं, हम लोग फ्री में अपने घर से नहीं देते हैं। जो ये जो बेकार के खर्चे हैं, जो ये लोग पैसे उड़ा रहे हैं, भाजपा वाले चाहे अन्य सरकारें जो पैसा उड़ाती रही, आम आदमी पार्टी ऐसे अपने खर्चों को कंट्रोल करने के लिए मंत्रालय ज़्यादा से ज़्यादा मंत्रालय कम से कम लोगों के बीच में बांट करके जो ईमानदार छवि के लोग या जो कर्मठी लोग हैं उनको दिया गया और सब लोग अपनी जिम्मेदारियों का बखूबी निर्वहन करते रहे। दिल्ली की जनता ने पूरी तरह से उनको तीसरी बार सरकार बनाने देने के लिए ये मौका दिया, इसलिए इसका सबसे बड़ा प्रमाण है। और इसी वजह से घबरा करके भारतीय जनता पार्टी हमेशा इस तरह का कुचक्र रच रही है कि कैसे आम आदमी पार्टी को बदनाम किया जा सके, कैसे इन, मतलब जब कुछ नहीं बिगाड़ पाए तो ये नीचता की हर, हरकत पे उतर उतर गए झूठे आरोप में गिरफ्तार करने के।
क्या लग रहा है Manish Sisodia रिहा होके आ पाएंगे कि नहीं?
देखिए, हम लोगों को न्यायपालिका पे भरोसा है, हमारा नेता निर्दोष है, ये कहीं से कहीं का कोई भी कड़ी जोड़ते रहे, हमारा नेता जेल से बाहर होगा। और वो दिन दूर नहीं है जब आम आदमी पार्टी ही एक ऐसी पार्टी केंद्र में मैं इनको और राज्यों से इनको खदेड़ खदेड़ के जैसे वन बाई वन अभी गुजरात में इनको जो सबसे बड़ा गुस्सा आया, इनको जो इन, इनको जो सबसे बड़ी तकलीफ आम आदमी पार्टी ने दी, गुजरात में हमारे पांच विधायक जीते, जबकि पहली बार ऐसा हुआ कि नरेंद्र मोदी को चौसठ किलोमीटर का रोड शो करना पड़ा। पहली बार उनको नकली स्कूल में बैठ के फोटो खिंचवाना पड़ा। पहली बार अमित शाह एक स्कूल को दिखा पाए कि हमारे वहां भी स्कूल ठीक है। ये आम आदमी पार्टी की बढ़ती लोकप्रियता से घबरा करके ये लोग इस तरह का अनाप शनाप कार्य कर रहे हैं। और गुजरात में मिली पार्टी को जो वोट मिला, जिसकी वजह से हमारी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी हुई, इससे घबरा करके ये लोग आम आदमी पार्टी को अब निशाना कर रहे हैं। लेकिन हम लोग न घबराने वाले हैं न डरने वाले हैं। दुगने उत्साह से इसी नगर निगम चुनाव में, इसी गोरखपुर में आम आदमी पार्टी के पार्षद विजयी होंगे और गोरखपुर से भी संदेश जाएगा पूरे उत्तर प्रदेश और पूरे भाजपा को कि देख लो, हम लोग यहाँ भी तुम्हारे गढ़ में तुम्हारी कमियों को लोगों को बताते हुए, अपनी अच्छाइयों को साबित करते हुए हम लोग जनता के बीच में जाएंगे, जिसका अपेक्षित परिणाम मिलने की उम्मीद है।
तो ये थे हमारे साथ विजय श्रीवास्तव जी, जिन्होंने कहा कि इनका नेता निर्दोष है, उनके जैसा शिक्षा का व्यवस्था पूरे भारत में कहीं नहीं था। और इन्होंने भी कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह डुप्लीकेट स्कूल में खड़े होकर फोटो खिंचवाएं सिर्फ और सिर्फ ये दिखाने के लिए कि हमारे पास भी एक अच्छा स्कूल है। ये सिर्फ और सिर्फ आम आदमी पार्टी का डर और खौफ है, उसको ढकने के लिए और उनके मुकाबले में आने के लिए। इन्होंने कहा कि इन्होंने ये भी कहा कि गोरखपुर में, उत्तर प्रदेश में, गढ़ में ये रह के दिखाएंगे कि आम आदमी पार्टी ही जीतेगा। अब देखते हैं कि आने वाला वक्त बताएगा कि Manish Sisodia रिहा होते हैं कि नहीं होते। उन पे उन पे तो अभी इल्जाम पे इल्जाम लग रहे हैं। अभी सीबीआई के जांच के बाद ईडी आ गई। इन लोगों का कहना है कि ये सब फंसाने की जाल है Manish Sisodia को, वो रिहा हो पाते हैं नहीं हो पाते हैं, अब ये देखने का मामला है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। इसी के साथ मैं अनन्या मिश्रा आपसे विदा लेती हूँ। देखते रहिए जनता जंक्शन। जय हिंद।